हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, उम्मीद है मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों ने कक्षा आठ के सभी पिछले वीडियो को देख रखा होगा। अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट उपलब्ध है, उसे क्लिक करके आप पिछले वीडियो को देख सकते हैं। आज के वीडियो में हम लोग कक्षा आठ की Hindi पुस्तक Vasant 3 का पाठ नंबर दस kaamchor को पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें आज हम लोग क्या करेंगे, पिछला वीडियो में हम लोगों ने इसकी vyakhya देखी थी, समरी देखी थी। एक्चुअली मैं इस पाठ की समरी आप लोगों को बताई थी। आज उसी पाठ का हम लोग प्रश्न उत्तर सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसमें क्या-क्या प्रश्न दिए हुए हैं। पहले है कुछ करने को, तो कुछ करने में पहला क्या है आपका प्रश्न, पहला प्रश्न दिया गया है, कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं, किन के बारे में और क्यों कहा गया है। तो मोटे मोटे किस काम के हैं, ये किसको कहा गया है इस कहानी में। तो बच्चों आप उत्तर देंगे, कहानी में मोटे मोटे शब्द का प्रयोग घर के बच्चों के लिए किया गया है। सभी बच्चे घर के किसी भी काम में सहयोग नहीं करते हैं, सारा दिन घर में उधम मचाते फिरते हैं, इसलिए उनको ऐसा कहा गया है। कौन बोला था? उनके पिताजी स्वयं ही ये शब्द इस्तेमाल किए थे। दूसरा प्रश्न है, बच्चों द्वारा उधम मचाने के कारण घर की क्या दुर्दशा हुई। तो बच्चों को जब काम सौंपा गया तो वो बहुत उधम मचाते हैं, तो उससे क्या हुआ, घर की दुर्दशा किस हालत में घर पहुंच गया। उत्तर देंगे आप, बच्चों के उधम मचाने से सुराहियाँ लुढ़क गई, मटके लुढ़क गए, कपड़े भींग गए, घर में लगता था मानो बाढ़ आ गई। दरी साफ करने से सारा घर धूल से अट गया, अट गया मतलब पूरी तरफ से फैल गया। सभी खांसते खांसते सभी खांसते खांसते बेदम हो गए। धूल नाक और फेफड़ों में घुस जाने से सभी का बुरा हाल हो गया। झाड़ू मारने के चक्कर में बच्चों ने उसकी सीख सीख बिखेर दी। सीख सीख मतलब एक एक तिनका उसका बाहर कर दिया। पेड़ पौधों को पानी देने के लिए घर के तमाम बर्तनों को इधर उधर बिखेर दिया। बच्चों की शरारतों से परेशान मुर्गियों ने पूरे घर में कीचड़ फैला दिया। बच्चों की उधम से लगता था मानो घर में तूफान आ गया। तो यही घर की दुर्दशा हो गई। अगला प्रश्न क्या है, या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे रख लो, अम्मा ने कब कहा और इसका परिणाम क्या हुआ। तो अम्मा जब गुस्सा आ गई बच्चों के उधम से तो उन्होंने ये थ्रेटनिंग, ये चेतावनी सबको दिया था, खास करके अब्बा जी को। तो फिर क्या हुआ इसका परिणाम। उत्तर है, यह वाक्य बच्चों की शरारतों से परेशान होकर अम्मा ने कहा। अम्मा की यह बात सुनकर अब्बा ने बच्चों को हुक्म दिया कि अगर किसी बच-, किसी बच्चे ने घर की किसी चीज़ को हाथ लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा। इस आदेश के बाद घर के बच्चों ने घर के कामों में हाथ बटाना बंद कर दिया, यहाँ तक कि वो पानी भी पीना खुद से बंद कर दिए।
खुद से लेके वो पानी भी नहीं पीते थे। अगला है प्रश्न चार, kaamchor कहानी क्या संदेश देती है? तो इस कहानी का संदेश क्या है आपके लिए? तो उत्तर होगा, kaamchor कहानी से हमें यह संदेश मिलता है कि हमें अपने घर के कामों में सहयोग करते समय समझदारी भी दिखानी चाहिए। किसको? बच्चों को। बिना सोचे समझे या लोभ बस किए गए कार्य दुखदायी होते हैं। अगला प्रश्न क्या है, क्या बच्चों ने उचित निर्णय लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे? जब उनके अब्बा जी ने कहा था कि अब आपको कुछ भी नहीं छूना है, अगर छुओगे तो रात का खाने खाना भी नहीं मिलेगा, तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? नहीं, बच्चों का यह निर्णय गलत था। बच्चों को बिना सोचे समझे किए गए कार्यों से पैदा हुए दिक्कतों से शिक्षा लेनी चाहिए थी कि वे भविष्य में कभी गलतियां नहीं दोहराएंगे, तभी वे घर के कामों को भलीभांति निपटाने में सफल हो पाते। आगे है कहानी से आगे। तो कहानी से आगे यानी कहानी से जो भी आप सीखे हैं उसके आधार पर अब आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न क्या है, घर के सामान्य काम हो या अपना निजी काम, प्रत्येक व्यक्ति को अपनी क्षमता के क्षमता के उन्हें के अनुसार, यहाँ होगा अनुसार, क्षमता के अनुसार उन्हें करना आवश्यक क्यों है? ठीक है, तो उत्तर आप क्या देंगे? हर व्यक्ति को अपनी क्षमता के अनुरूप कार्य करने चाहिए। इससे व्यक्ति अभ्यस्त व कुशल होकर हर हर कार्य को भलीभांति कर सकता है। तो कोई भी काम करने से तो छोटा नहीं होता है, बल्कि अगर वो काम नहीं करता है तो वो अनुभवहीन हो जाता है और ज़िंदगी में कभी भी कोई काम करना पड़ता है तो वो इसी तरह से उधम मचा देता है, कोई काम सही से नहीं कर पाता है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, भरा पूरा परिवार कैसे सुखद बन सकता है और कैसे दुखद? kaamchor कहानी के आधार पर निर्णय कीजिए। तो अगर बहुत ज़्यादा घर में संख्या में लोग हैं तो कभी-कभी वो कैसे दुख का कारण बनता है और कभी कैसे सुख का, कहानी के आधार पर हमें जवाब देना है। आप उत्तर क्या देंगे? भरे पूरे परिवार में यदि सभी सदस्य अपने अपने काम को भरी काम को भली प्रकार करें तो परिवार में हर सदस्य को आराम मिलेगा। मिलजुल कर काम करने से आपसी सहयोग से रहने की कला विकसित होगी। इसके विपरीत मनमानी करने से घर का वातावरण अशांत हो जाता है। गलतियां होने पर सभी एक दूसरे पर दोषारोपण करके कलह करेंगे। आपसी विवाद होने से घर का माहौल अशांत हो जाएगा। तो अगर सहयोग करेंगे तो सब कुछ अच्छे से होगा, अगर सहयोग नहीं करेंगे अच्छे से तो अशांत हो जाएगा माहौल। तीसरा प्रश्न है, बड़े होते बच्चे किस प्रकार माता-पिता के सहयोगी हो सकते हैं? kaamchor कहानी को ध्यान में रखकर उपरोक्त कथन पर अपने विचार व्यक्त कीजिए।
बच्चों, आप भी बड़े हो रहे हैं, इस तरह से जो बच्चे बड़े हो रहे हैं वो कैसे माँ पिता के लिए हो सकते हैं सहयोगी? उत्तर देंगे आप, बड़े होते बच्चे यदि गंभीरतापूर्वक अपने अपने माता पिता के कामों में सहयोग करें तो इससे उन उनमें आपसी प्रेम व सहयोग की भावना उपजेगी। घर के वातावरण में प्रेम की भावना बनी रहेगी। इसके विपरीत शरारती बालक अपने अविवेकी और अव्यस्त अस्त व्यस्त कार्यों से परिवार के सदस्यों के लिए परेशानी पैदा करते हैं। तो बच्चे बड़े हो रहे हैं, अगर वो समझदारी से काम करेंगे तो परिवार के लिए बहुत बड़ा सहयोग होगा, अगर वो बेवकूफ़ी से काम करेंगे तो बहुत बड़ा सिरदर्द हो जाएगा। अगला प्रश्न है, kaamchor कहानी एकल परिवार की कहानी है या संयुक्त परिवार की? इन दोनों तरह के परिवारों में क्या-क्या अंतर होती है? तो पहले तो आपको बताना है कि किस तरह की परिवार की कहानी है, फिर दोनों में अंतर क्या होता है। उत्तर आप देंगे, kaamchor कहानी संयुक्त परिवार की कहानी है, क्योंकि इसमें कई पात्र थे ना। परिवार के दो रूप समाज में मान्य हैं, कौन कौन सा? पहला रूप एकल परिवार के रूप में और दूसरा रूप संयुक्त परिवार के रूप में। एकल परिवार में बच्चे और उनके माता पिता रहते हैं। इसके विपरीत संयुक्त परिवार में बच्चे, उनके माता पिता, उनके दादा दादी, उनके चाचा चाची इत्यादि लोग साथ साथ रहते हैं, यानी बहुत सारे परिवार के सदस्य एक साथ रहते हैं। अच्छा, अब है अनुमान और कल्पना के आधार पर अब आपको क्वेश्चन का आंसर देना है, यानी इमेजिनेशन पर और जो आपको अनुभव हुआ उसके आधार पर। घरेलू नौकरों को हटाने की बात किन किन परिस्थितियों में उठ सकती है, विचार कीजिए। तो घर में जो नौकर काम करते रहते हैं, ऐसा क्या होता है कि उनको हटाने की बात मन में आती है? उत्तर देंगे आप, घरेलू नौकर यदि आलसी, निकम्मे या कार्यों को निपटाने में कुशल ना हो तो उन्हें हटा दिया जाना चाहिए। शान शौकत प्रदर्शन करने के लिए अवांछित नौकरों को हटा देना चाहिए। इन दो परिस्थितियों में क्या होना चाहिए? नौकर की आवश्यकता नहीं होगी। दूसरा है, कहानी में एक समृद्ध परिवार के उद्यमी बच्चों का बच्चों का चित्रण है। आपके अनुसार इनकी आदत क्यों बिगड़ी होगी? इन्हें ठीक ढंग से रहने के लिए आप क्या-क्या सुझाव देना चाहेंगे? तो बच्चे तो सभी घर में होते हैं, पर ये बच्चे इतना उधम क्यों मचा रहे थे, इसके पीछे क्या कारण होगा? उत्तर आप देंगे, कहानी में समृद्ध परिवार के बच्चे हैं जो सभी सुख सुविधा पाकर आलसी हो गए हैं। स्वयं काम ना करने के कारण वे किसी भी कार्य को करने में निपुण भी नहीं हैं। ऐसे बच्चों को सुधारने के लिए माँ बाप को चाहिए कि उन्हें हर कार्य करने में सक्षम बनाने के लिए उनका सहयोग करें। तो उनके माँ पिताजी को चाहिए था कि ये उधम मचाएं, तो उनको सिखाना चाहिए कि ऐसे नहीं ऐसे काम करते, पर उन्होंने क्या किया, उनको काम करने से रोक ही दिया। फिर वो बच्चे तो कभी भी नहीं सीखेंगे काम करना। अगला प्रश्न है, किसी सफल व्यक्ति की जीवनी से उसके विद्यार्थी जीवन की दिनचर्या के बारे में पढ़ें और सुव्यवस्थित कार्य कैसे, कार्यशैली पर एक लेख लिखें। तो बच्चों, आप, आपके जो भी रोल मॉडल हों उनके बारे में आप पढ़िए, उनका विद्यार्थी जीवन के बारे में, उनका दिनचर्या के बारे में। तो ये क्वेश्चन आपको स्वयं करना है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपने क्वेश्चन आंसर को अच्छी तरह से समझा होगा, इससे आपको सहयोग मिलेगा। तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके कमेंट भी लिखिएगा आपको कैसा लगा वीडियो, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए। देखने के लिए धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।